अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम नया चैप्टर कर रहे हैं Beauty of nature. Beauty कहते हैं खूबसूरती को, नेचर कहते हैं फितरत को। Butterfly is a beautiful and colourful insect. Butterfly कहते हैं तितली को, और ब्यूटीफुल का मतलब होता है खूबसूरत और कलरफुल खुश रंग। इंसेक्ट क्या होता है? An air breathing invertebrate animal with a body that has segments. ये सांस लेने वाला गैर फकारिया जानवर है जिसमें रीढ़ की हड्डी नहीं होती और इसकी बॉडी सेगमेंट्स में हिस्सों में तकसीम होती है, including a head, thorax, abdomen. इसका एक सर होता है, एक सीना और एक पेट। टू एंटीनी, इस दो एंटीने होते हैं, थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स और तीन जोड़ी टांगों की होती है, and usually two sets of wings, और इसके टू सेट्स, दो सेट्स विंग्स या परों के होते हैं। इसको, ऐसे जानवर को इंसेक्ट कहते हैं। तो Butterfly जो है वो भी एक इंसेक्ट है। But how does it gets it colours? Butterfly जो है, तितली जो है, वो अपने रंग कहाँ से हासिल करती है? Butterflies get their colors from pigments and structures. The ordinary color comes from chemical pigments that absorb certain wavelengths of light and reflect others. Butterflies that are brown or yellow get their different shades from melanin, the same pigment that colors human skin. यानी बटरफ्लाइज जो हैं उनके रंग पिगमेंट्स, पिगमेंट्स जो होते हैं वो मादा होता है जिसकी वजह से रंग आता है, और स्ट्रक्चर्स, तो Butterfly के जो पिगमेंट्स हैं वो रोशनी की मुख्तलिफ वेवलेंथ को एब्जॉर्ब करते हैं, अपने अंदर जज़ब करते हैं और उस वजह से ये कलरफुल खुश रंग नज़र आती है। जैसे हमारी जिल्द में भी मेलानिन पिगमेंट होता है जिसकी वजह से हमारी जिल्द का रंग जो है वो लाइट ब्राउन और टैन होता है। Is it born the way it is? क्या Butterfly ऐसे ही होती है जैसे पैदा होती है, जैसे वो हमें नज़र आती है? तो आए देखते हैं। Butterfly का life cycle है, यानी उसकी ज़िंदगी जो है, जो बड़ी Butterfly है मेच्योर, वो एग्स देती है जिनको अंडे कहते हैं। एग्स के अंदर से कैटरपिलर निकलता है। कैटरपिलर जो है वो अपने ऊपर एक खोल बना लेता है, प्यूपा में बन जाता है और प्यूपा जो है वो एक Butterfly बनाती है। आप देखेंगे कि जो Butterfly जो प्यूपा होता है उसका खोल काफ़ी सख्त होता है और उसके अंदर से जो प्यूपा है वो बहुत स्ट्रगल करके निकलता है। तो एक साइंटिस्ट था, तो उसने सोचा कि बेचारे प्यूपा को इतनी मेहनत करनी पड़ती है, तो उसने बाहर से खोल तोड़ दिया। लेकिन अगर बाहर से प्यूपा का खोल तोड़ दिया जाए तो जो Butterfly है उसके विंग्स ही डेवलप नहीं होते, तो वो उड़ने के काबिल नहीं होती। तो प्यारे बच्चों, इसीलिए successful people are not gifted, they just work hard then succeed on purpose. जो लोग कामयाब होते हैं वो ऐसे नहीं कि कामयाबी पैदा होते ही लेके आते हैं, सिर्फ इसलिए कि वो मेहनत करते हैं। और Butterfly का प्यूपा से Butterfly बनना भी इस बात की शहादत देता है कि अल्लाह ताला ने हर एक के लिए कामयाबी रखी है, बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है। तो आप अपने आप पे अगर किसी कोई भी हम में से जो है वो उसके पास दुनियावी चीज़ें नहीं हैं तो वो अपने आप के ऊपर मेहनत करे। मेहनत करने से अल्लाह ताला उसको इंशाल्लाह एक दिन ज़रूर नवाजेगा। अब अगला सवाल है, can you name some other insects? क्या आप कुछ और इंसेक्ट्स के नाम बता सकते हैं? आप सोचें, आपको इर्द गिर्द अपने बहुत से इंसेक्ट्स नज़र आएंगे। तो सबसे पहला इंसेक्ट एंट, हम सब देखते हैं चूंटियाँ, चूंटी भी एंट है, इसके भी थ्री पेयर्स ऑफ लेग्स हैं, तीन जोड़ियाँ, छः हाथ पाँव हैं, इसके एंटीना भी हैं और इसकी बॉडी सेगमेंट में भी है। कुरान ने एक पूरी जो सूरत है उसका नाम सूरह नमल रखा हुआ है और उसमें एक आयत आती है, जब हज़रत सुलेमान का लश्कर पहुंचता है तो एक चूंटी ने कहा कि चूंटियों अपने अपने बिलों में दाखिल हो जाओ, ऐसा ना हो कि सुलेमान और उसके लश्कर तुमको कुचल डालें और उनको खबर भी ना हो, यानी बेखबरी में तुम कुचली ना जाओ। तो इसका मतलब है कि जानवर जो हैं वो भी आपस में बातचीत करते हैं और हमें उनकी समझ नहीं आती। तो प्यारे बच्चों, ये जितने इंसेक्ट्स हैं रंग बिरंगी अल्लाह की मखलूक़ात हैं, अल्लाह ने हमें ये हमारे लिए निशानियाँ रखी हैं, हम इन पे गौर व फ़िक्र करें और इन इस इन सब चीज़ों के बनाने वाले को माने, उसकी बताए हुए कानून पे चलें। अगला इंसेक्ट है हनी बी। हनी बी शहद की मक्खी को कहते हैं। अल्लाह ताला ने शहद में शफा रखी है और सूरह नहल, नहल अरबी में शहद की मक्खी को कहते हैं, पूरी सूरत है इसके नाम। और वहाँ पे एक सूरह नहल में आता है, और तेरे रब ने शहद की मक्खी को हुक्म दिया कि पहाड़ों में और दरख्तों में और उन छतों में घर बनाए जो उसके लिए बनाते हैं। आपको पता है कि हनी बी शहद का छत्ता बनाती है। तो हनी बी जो है वो भी इंसेक्ट। फिर मॉस्किटो या मच्छर जो है वो भी एक इंसेक्ट है, इससे बीमारियां फैलती हैं, डेंगू फीवर भी और मलेरिया भी। तो सूरह बकरा में अल्लाह ताला कहते हैं बेशक अल्लाह इससे हया नहीं फरमाता कि मिसाल समझाने को कैसी ही चीज़ का जिक्र फरमाए, मच्छर हो या इससे बढ़कर। अल्लाह ताला हम तो एक मच्छर बनाने पे भी कादर नहीं है, उसका एक पर भी बनाने पे कादर नहीं है। तो अल्लाह ताला ये छोटी छोटी चीज़ों की मिसालें दे के हमें समझाता है। फिर स्पाइडर या मकड़ी, इसकी भी कुरान मजीद में सूरह अल अंकबूत है, अनकबूत मकड़ी को कहते हैं और अल्लाह ने उसकी मिसाल दी है। मकड़ी की सी है कि वो भी एक घर बनाती है और कुछ शक नहीं कि तमाम घरों से कमज़ोर मकड़ी का घर है। काश ये इस बात को जानते। तो प्यारे बच्चों, हम हम जिस तरह मकड़ी इतनी मेहनत करके घर बनाती है और वो बहुत ही कमज़ोर होता है, तो इसी तरह हम दुनिया में थोड़ी देर के लिए हमने ये दुनिया छोड़ के चली जानी है। काश हमें इस बात की समझ आ जाए तो ना हम किसी से झूठ बोलें, ना किसी का हक मारें, ना वादा खिलाफी करें, ना अमानत में ख़यानत करें, ना किसी को गाली गलोच करें। और फिर काकरोच भी अक्सर रात को निकलते हैं, गंदगी के ढेरों पे पाए जाते हैं। तो हम अपने घरों को, अपनी चीज़ों को, अपने ख्यालों को गंदगी से साफ़ करें। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।